नमस्कार आप देख रहे हैं देश की बात मैं हूँ दीपक दोभाल कश्मीर में अलगाववाद की कमर तूटने के बाद अब अलगाववादी नेताओं के होसले तूटने लगे हैं पाकिस्तान की भाषा बूलने वाले अलगाववादी नेताओ बाद चीत की मेज पर आना चाहते हैं जेहां कश्मीर के राजपाल सत्पाल मलिक ने धावा किया कि अलगाववादी संगठन हुर्यत कॉन्फरेंस बाद चीत करने को तयार है और इसकी पुष्टी हुर्यत के चेर्मेन मीरवाईस उमर फारुख ने भी की मीरवाईस के मताबिक अगर बादचीत की कोशिश होती है तो इसके सकारात्मक नतीजे निकलेंगे और इसी के साथ ही कश्मीर में हुर्यत से बादचीत को लेकर एक नई बहचर गई है सवाल ये है कि क्या वाकई केंदर सरकार की सकती से हुर्यत घुटने पर आ गया है क्या वाकई हुर्यत से कोई बादचीत होनी चाहिए क्या वाकई में घाटी में ऐसा माहौल बना है जिसमें हम बातचीत के लिए एक साथ बैठ सकें इनी सब उद्दों पर होगी देश की बात लेकिन सबसे पहले ये रिपोर्ट देखिए मेहमानों का एक पूरा पैनल होगा हमारे साथ इनके साथ हम आज करेंगे देश की बात जो अलगाव वादी हिंदुस्तान में रहकर पाकिस्तान का रा गलापते थे जो अलगाव वादी देश के दुश्मनों की मौत पर मातम मनाते थे जो अलगाव वादी देश के टैक्सपेयर्स के पैसों पर आराम की जिन्दगी जीते थे उन अलगाव वादियों पर मोदी सरकार ने सखती का ऐसा चाबुक चलाया कि अब वो त्राहिमाम कर रहे हैं जम्मु कश्मीर के राजेपाल सत्यपाल मलिक के मुताविक राजे में बहुत तेजी से सुधार हो रहा है पधर बाजी की घटनाएं थम रही हैं और आतंकियों की भरती पर लगाम लग चुकी है यहीं नहीं उनके मुताबिक बादचीत से परेज करने वाला हुर्रियत भी अब बादचीत की कोशिश के लिए पूरी तरह से तयार है हाला की राजीपाल मलिक ने आतंकियों को ये भी चेताव नहीं थी कि जब कोई युवा मारा जाता है तो अच्छा नहीं लगता लेगिन गोली कोई चलाएगा तो जवाब भी गोली से मिलेगा सेना घुलदस्ता भेंट नहीं करेगी सत्यपाल मलिक के इस बयान के बाद हुर्रियत का भी बयान आ गया हुर्रियत कॉन्फरेंस के चेर्मेंग मीर वाइज उमर फारुख के मताबिक बादचीत की पहल होती है तो इसके सकारात्मक नतीजे निकलेंगे कश्पीर में बादचीत के अलावा कोई भी दूसरा तरीका नहीं है हुर्रियत हमेशा बादचीत के पक्ष में रही है इसे पहले सरकार ने पुलवामा अमले के बाद हुर्रियत समेत अलगावादी नेताओं की सुरक्षा वापस लेने के साथ ही उन पर टेरर फंडिंग पर N.I.A. और E.D. का शिकंजा कस दिया था इस वक्त यासीन मलिक समेत घाटी के सभी बड़े अलगावादी या तो जेल में हैं या घर में नजरबंद शनिवार को ही हुर्रियत कॉन्फरेंस के अलगावादी नेता मीर वाई जुमर फारूख को श्रीनगर में ही उनके घर में नजरबंद कर दिया गया माना जारा है कि सरकार की इसी कार्रवाई से घबरा कर अलगावादी अब बातचीत की मेज़ पर आने की कोशिश कर रहे हैं उधर इस मुद्दे पर राजनिती भी शुरू हो चुकी है बी जेपी का कहना है कि देश के विरोध में नारे बुलंद करने वालों से कोई बातचीत नहीं होगी तो कॉंग्रिस ने पाकिस्तान को बातचीत में सबसे बड़ा रोडा बताया वहीं अंसीपी ने ताब फारुक अब्दुल्ला ने तो पाकिस्तान से भी बातचीत की पेशकर्श करती भारत की एकता और खंडता को मानते हुए जम्मू कश्मीर को भारत का बिन अंग मानते हुए जो भी बातचीत करेगा जो भारत माता की जै कहता हम उसके साथ बातचीत कर लेते हैं लेकिन जो जम्मू कश्मीर में भारत के खिलाफ नारे लगाने वालों से कोई बातचीत नहीं होती है बन्यादी तोर पर बातचीत अगर आप उरियत से कभी भी करेंगे सवाल ये है कि क्या वाकई घाटी में बातचीत केला पुलवामा हमले के बाद अब तक घाटी में कोई बणा हमला तो नहीं हुआ लेकिन आतंकियों का घात लगा कर सुरक्षा बलों को निशाना बनाना जारी है तो ऐसे में क्या अलगाव वादियों से बातचीत होनी चाहिए सवाल ये भी है कि हुर्यत के घुटनों पर आने के पीछे की वज़ा क्या है और इस माहौल में सरकार को क्या करना चाहिए इनी सब मुद्धों पर होगी आज देश की बाद चलिए तो इनी मुद्धों पर होगी आज देश की बात और इस मेहत्वपूर्ण चर्चा पर बाचीत करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मेहमानों को एक खास पैनल है सबसे पहले आपका परीचे करा देते हैं हमारे साथ है ताहिड सेयद साब जो की प्रवक्ता है पीडीपी के ताहिड जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारे साथ है अमित रहना जो की प्रवक्ता है रूट सिन कश्मीर के बहुत-बहुत स्वागत है अमिज जी आपका हमारे साथ है major general retire विशंबर दयाल जी, defense expert है, सेना में काम करने का अनुभव है, general दयाल बहुत-बहुत सभागत है आपका हमारे साथ है रमीज मखदूमी, राजनेतिक विशलेशक है, कश्मीरी है, रमीज जी बहुत-बहुत सभागत है आपका हमारे साथ है komodore retire जी जे सिंग, defense expert है, सेना में और काम करने का लंबा अनुभव रखते हैं, komodore सिंग आपका बहुत-बहुत सभागत है और हमारे साथ हैं देश के जाने माने पत्रकार, जो की कश्मीरी से भी तालुक रखते हैं, अनिल आननद जी बरश पत्रकार हैं, अनिल जी आपका भी बहुत-बहुत सभागत है इसके लाव हमारे साथ सेद जफर इसलाम भी जुडेंगे, आपसे कुस देर में जब वो आएंगे तो उनको भी हम शामिल करेंगे पैनल में लेकिन अब वक्त है फिलहाल कड़क सवाल का ताकि आप लोग या हमारे विवर्स भी इस चर्चा में शामिल हो सकें इसलिए हम पूछ रहे हैं कड़क सवाल आप से, आपको हाँ या ना में इसका जवाब देना आज का कड़क सवाल है, क्या कश्मीर में गोली का जवाब गुल दस्ते से दिया जाना चाहिए एक तरफ गोलियां चल रही है, एक तरफ हिंसा है, तो दूसरी तरफ बातचीत की पैरवी है, बातचीत की कोशिश है, बातचीत की पहल है कैसे बिठेगा तालवेल, आपकी क्या राए है, क्या कश्मीर में गोली का जवाब गुल दस्ते से दिया जाना चाहिए यहाँ पर जाकर आपको हमारा ऑनलाइन पोल नज़र आएगा, हाँ आना में आपको जवाब देना है, और आपकी जो भी राए आएगी, उसे हम शामिल करेंगे शो में, कोशिश करेंगे उस पर विश्टिशन भी हो जाए और चलिके आप चर्चा की शुरुबात करते हैं, और एक अपचारिक से गुजारिश में सभी से कर दूँ कि एक दूसरे को टोके ना, सबको बोलने का मौका मिलेगा, हम चाते हैं कि एक सार्थक चर्चा हो, एक सार्थक नतीजे पर पहुंचे यह चर्चा, इसलिए टोका भी वाच कर रहे हैं सारी चीजों का, क्या आपको लगता है, जो मौझूदा पॉलिटिकल जो डिवलिप्मेंट्स हुए हैं, क्या आपको लगता है कि जो बाचीत की पहल हो रही है, क्या अभी मौका आया है, कोई ऐसा माहौल बना है, जिसमें हम यह कह सकें कि हाँ बाचीत करना चाहते हैं, इतने साल के बाद जिस मुद्दे को आप तक थे, क्या आप बाचीत करें तीन सो सतर धारा को डाइलूट करने की, क्या आप बाचीत करेंगे वहाँ पे उनको सरेंडर करवाने की, टेरिस्ट को, क्या आप बाचीत करेंगे वहाँ एक विनिंग ओफ आर्ट and mind की अगर इस दाइरे में कोई बाचीत करना चाहते तो कर ये वरना जमूएंड कश्मीर की सॉल्यूशन कम्प्रियेंसिव है आज तक जमूएंड कश्मीर भारत का टू टंग है एक्सेस एंड डॉकुमेंट कहता है उसके बाद लोकल गॉर्मेंट आने दीजिए और वो गॉर्मेंट अपने लोगों को अच्छी सरकार दे और टेर्रिस्ट को सरिंडर कराएं मुद्दा तो ये है ना कि वहाँ पे टेर्रिस्म है और टेर्रिस्म बात करने से नहीं जा सकता लोग कहते हैं बंदूग से नहीं जाएगा मैं कहता हूँ बात करने से नहीं जाएगा हाँ अगर आप हुर्यत को लेजिटिमाइज करेंगे तो और इसको आप दाइरे को जो आपने आज तक सेक्रिफाइस दिये आप उसको डाइलूट करेंगे इसलिए अभी माहौल नहीं है गवर्नर साहब ने एक साल जे काफी अद तक लोगों के दिलों तक पहुचने की कोशिश किया काफी काम किया है मैं समझता हूँ इसको ज्यादा इसको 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 इसकी हवा दे के आप हुरियत को लेजिटिमाइज कर रहे हैं कल कोई कहेगा पाकिस्तान को भी बुला लीजिएगा अरे भारत का आंग है भारत में वहाँ भी इलेक्शन हुआ है वहां मेंबरा पार्लामेंट हैं बर्देयाल साहब ने जो उठाया है उन्होंने साफ साफ कहा है कि आप पहले ये तो बताएं कि क्या गाटी में बातचीत का माहल है और अगर आप बातचीत की बात कर रहे हैं गवर्नर साहब अगर बातचीत की बात कर रहे हैं वो भी हुर्यत की बात को एंटेटेन कर रहे ह तो ये legitimate माइस करने जैसा हो गया क्या कहेंगे आप इस पर देखे मैं दो तीन बाते कहना चाहता हूँ पहली बात गवर्नर साहब ने जो कहा है उसके बारे में गवर्नर साहब तस्वीर डेटेल में बताएंगे लेकिन मैं अपनी तरफ से ये कहना चाहता हूँ कि देखे हमने कश्मीर के मसले को सुल्धाने की कोशिश किये सबसे बड़ा मसला दो था वहाँ एक वहाँ पर पाकिस्तान से आए वे घुसपैटिया टेरिस्ट और वो उनके इशारे पे देश में कश्मीरी जो है कुछ ऐसे थे वो जो टेरिस्ट बन गए थे ये सबसे बड़ा मसला था हमने आइडेटिफाई कर लिया कितने लोग है क्या है उनके पूरी वे वहाँ के फौज ने हमारे उसको identify करके रखा पिलीज को हम उनको neutralize कर रहे हैं बहुत साफ तरिके से मोल हूँ हम उनको neutralize कर रहा है आप रोज सुनते होंगे इतने को धिर लगा ये टार्गेटेड़ लोग हैं और उनको neutralize करना है इनकी वज़ह से कश्मीर में अमन का महल नहीं आ रहा है दूसरी बार एक हुरियत हुरियत को हमने एनाय के थुरू हमने बिलकुल उनको जिस तरह से वो सरकारी माफ़दे में जी रहे थे पहले हमने उन्पे कड़ी सक्ती की और सक्ती को वज़े से हुरियत की कमर तूड गई है यहां पर मसला यह है कि हम सिर्फ एक ही मैं तो पूछता हु क्या हुरियत ने इस बात को तस्लीम कर लिए कि भाई उसको सिर्फ देश का आईन देश का जो सविदान है उसको मानने लगे हैं पहले तो यह सबसे बड़ा सवाल है यह अगर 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 जफिस की आप कर्मेशन दे मेरा स्पेसिफिक कोश्शन था ज भारत सरकार अपने स्टैंड बताएगी लेकिन मैं दो तिन बात जरूर काऊंगा पहली बात कि हुरियत की कमर तूड़ गये इसकी निशानदे इसका सिगनल बहुत साफ है दूसरी बात कि जिसने जो क्राइम किया है हुरियत के लोगों ने जो भी घश्मीर में रहके सब्सक्तान करना पड़ेगा सजा इसको जहलनी पड़ेगी तीसरी बात विदिन दे कॉंसिटूशनल फ्रेमवर्क हर कश्मीरी से हम बात करने के लिए पहले भी तयार थे आज भी तयार है इसलिए कि देखिए आप पहले भी देखिए जब राम बिलास पासवान जी गयते बड़ा डेली का शक गया था वो बात करने के लिए उन्हों अपने दर्वाजे बंद कर दिया थे या लोगों ने मिलने से इंकार कर गया था हम अपने आपने ने मैं कहरा हूँ कि पहले हुरिया से पुझे नों को अप अपने देश का सविधान उनको एक्सेप्टेबल है कि नहीं कि अगी वह पाकिस्तान के इशारे में उचलते कुझे रहते हैं आज वे तो लिए कि अगर तो तो उसके सकारात्मग नतीजे निटल बातचीत अगर होगी तो उसके बारे में जो हो मिनिस्ट्री या राजपाल जी बाद में उसके डिटेल बताएंगे मैं इसके बारे में अभी ट्विप्टी नहीं करूगा लेकिन जरूर कहूँगा कि कोई भी बातचीत होगी तो विदिन दे कॉंस्टिटूशनल फ्रेमवर् परिश पर बगता हैं और खुद जफर इसलाम साब भी यही बोल रहे हैं कि जो कॉंस्टिटूशनल फ्रेमवर्क में बातचीत होनी चाहिए लेकिन अनिल आनन जी सरकार और पार्टी में ये जो डिफरेंसेज नजर आ रहे हैं ये क्यों नजर आ रहे हैं बातचीत को लेकर या मेरे को ये ऐसा लग रहा है कि डिफरेंसेज आपको नजर नहीं आ रहे हैं पहले तो थोड़ा सा ये समझाने की कोशिश कीजिए ये बातचीत को लेकर बीजेपी और सरकार में डिफरेंसेज नजर क्यों आ रहे हैं तेकि मुझे हरानगी नहीं है ये डिफरेंसिस कह लीजिए ये पॉबलिक परसेप्शन को एक अलग अलग तरीके से देखने की कवायत कह लीजिए लेकिन मैं जफर साब की जो डिसकॉस था जो उनका स्टैंट था उसमें मैं बीजेपी के स्टैंट से मैं मैं कोई हरान नही हूँ उसकी एक सिंपल सी वज़ा है एक तो पहले तो मैं किसी भी डायलॉग का अगर बात होती है अगर बात होती है और मुझे लगता कि कहीं न कहीं कोई पेश कदमी हुई है गवर्नर साब ने इसको पहले इसको इसका खुलासा किया पहले उन्होंने उसके बाद जो हुरियत के एक फैक्शन के माइल्ड फैक्शन के चेर्मेन है उन्होंने आज इसको कनफर्म भी किया तो कहीं न कहीं कोई तार जुड़े होंगे हवा में बात तो ऐसे होगी नहीं अगर आग कहीं जली है तो दुआ तभी निकलेगा लेकिन ये बात यह है कि महौल है कि नहीं है एक अलग डिबेट है दूसरी बात जो मैं कहर चाह रहा हूँ जो आपने सवाल पूछा के बीजेपी और उसमें डिफरेंसेज लेकिंगे जम्हों किश्मीर में एक चुनाव खतम हुए एक चुनाव फिर आ गया अब वहां पे स्टेट असमली का इलेक्शन है भार अलिमनकेट सीट उन्होंने जीते हैं पिसली बार भी जम्हों की सैंटीस में से पच्छिस असेम्बली की सीटे उन्होंने जीती हैं एक तो उनको जिस तरह से पार्टी प्रेजिडंट अर्मित शाजी ने घोशना भी की थी कि हम अपने दम पे आप सरकार बनाएंगे वहां कहीं न कहीं कवायद है लेकिन टाइट ट्रोक वाकिंग ये है कहीं ऐसा ना हो ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम क्योंकि जम्हों और किश्मीर एक इतनी पॉलराइजड हैं दोनों रीजन स्टेट के किनी डिफरन इशूस पे पॉलराइजड हैं लेकिन इतने जाके अगर वाकई हुरियत के साथ बात होती है तो वो अपनी पार्टी पॉजिशन चेंज करेगी के नहीं करेगी ये देखने वाली बात होगी ठीक है अमित रहना आपका टेकस पर क्या है नमबो वन क्या वाकई में घाटी में ऐसा माहौल है कि राज़पाल मौदे ये कह पाएं कि हुरियत बातचीत के लिए तयार है और एक तरह से एक रूम खोलने की एक स्पेस देने की जो कोशिश की जा रही है जो हमें समझ में आ हैं मगर बात ही कि आज हुरियत बातचीत के लिए तयार क्यों है क्योंकि उनकी कमर टूटी हुई है उनकी लानी सहाब की तब्या ठीक नहीं है पुब्लिक इंट्रेक्शन उनकी जीरो है जो जेलर करके जॉइंट लिडर्शिप है तीन लोगों की या सीन मलिक जेल में हैं और मुझे नहीं लगता बाहर आने वाले हैं और बचे है मीरवाय जो थोड़े बहुत सौफ्ट हैं उन पर भी केसिस हैं बाकी हुरियत वालों पर भी केसिस हैं तो यह आज एक बचाव का तरीका है हुरियत का मुझे नहीं लगता कि उनका intention है मसला सुलजाने का आई साइ उनको वो करने नहीं देगा, तो आज एक तरीका है, अपने कमर बचाने का, सरकार के कहर से बचने का, और कोई तरीका नहीं, जहां तक बात है बातचीत हुरियत से करने की, मैं जनरल साब से बिलकुल इतिफा करता हूं कि देखे, आप 2014 कैलेक्शन लिए तकरीबन 55% वोलिंग पोलिंग हुई जम्मू कश्मीर में, आप जब एक elected legislator लाते हैं, 65% एक बहुत अच्छी पोलिंग है, किसी भी प्रदेश में इस देश में, और कश्मीर के तो कई एसंबी कॉंस्टेंसी में 80-80% की वोटिंग वी, तो आप legislature को ही valid representation मानेंगे लोगों कर ना की एक कोई solution है नहीं इसका, आप elected representative सरकार नुमाइंदा होती है, लोगों की उसके अलावा और कोई नुमाइंदा नहीं होता, अगर हुरियत को लगता है कि वो लोगों के representative है, भारत के AIN में विश्वास रखे, भारत के समवेधान में विश्वास रखे, और election लड़े और प्रूव करें कि वो लोगों के representative है, नहीं तो चलाने से, गोली बारी से, बम फहेंगने से आप नुमाइंदे नहीं बन जाते लोगों के, लोग आज तरही तरही कर रहे हैं कश्मीर में, लोग खुश हैं कि मोदी सरकार वापस आई है, डर जरूर है उनको की मोदी सरकार टफ डिसिजन्स लेगी और इससे शायद हालात खराब हो सकते हैं, मगर साथ-साथ उनको यह भी उमीद है कि अगर यहालात कोई सदार सकता है, तो मोदी सरकार ही सदार लगती है, और मोदी सरकार और इलेक्टिट गौर्रमेंट ही इसको सिलूशन दे सकती है, आप यासीन मलिक जो एरफोर्स आफसर्स की किलिंग में बंद है, आप उससे बात करेंगे कि कश्मीर का मसला कैसे हलो, आप शबीशा से बात क करेंगे जो जिनका सुना है मानसिक संतुलन अभी ठीक नहीं है मुझे नहीं पता बट खबा तो यहीं आ रही है आप किससे बात करेंगे आपको बात करनी पड़ेगी एलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिटिव से जो लोग के नुमाइंदे है इक्जाक्ली हम इस पर भी बात क बात्चीत में गवर्नर साब यह गवर्मेंट इंट्रेस्टेड है और अगर बात्चीत हो जाती है तो वहापर तो कई पॉलिटिकल पार्टी की दुकान ही बंद हो जाएगी इसमें तो पी डीपी भी शामिल है क्योंकि इस पर फिर राजनीती कैसे कर पाएंगे आप लोग देखिए सबसे पहले हम बात्चीत पे कोई राजनीती नहीं करते हैं हमें आज सबसे बड़ी खुशी आज इस बात की है कि हमारी पार्टी का स्टेंड आज विंडिकेट हो रहा है जानीता है वो चाहिए 1999 का हमारी पार्टी का बेसिक डेकलरेशन हो हमारी इरेक्शन मैनिफास्टोज हो या एजंड आफ आफ इलाएनस हो जो हमारा बीजेपी के साथ है बीजेपी के साथ थोड़ी इसमें पूरी तरह से वाज़िया तरह से ये लिछा गया था कि हम कश्मी का जो इसु है या इशूज है हर एक जो है ही बातचीट के जरीहा हल होना चाहिए महभूबा जी जब चीप मिनिस्टर थी वह एलक्टीड चीप मिनिस्टर ती अब शाएद अमीतरहना जी बात कर रहे थे कि अलेक्टरी representative से बात होनी चाहिए या वो क्या कहते हैं देखिए महभूबा जी जब यहां पे थी तो वो एक elected chief minister थी तो वो floor of the house वो जब बात कर रही थी तो वो जमू कश्मीर के लोगों की तरफ से बात करती थी वो हमेशा से आपको यह कहती थी कि बातचीत के जिर्ये ही मसले का हल होगा आप बातचीत कीजिए हमें खुशी है कि आज हुरियत ने अपना stand जो है वो थोड़ा soft किया है और सबसे बड़ी खुशी इस बात की है कि BJP ने भी आज अपना stand जो है यह बातचीत का आगाज होना चाहिए देखे हम यहां जम्रो कश्मीर के रहने वाले हैं हम कश्मीर घाटी में यहां रहते हैं हमें मालूम है कि हम पर कितनी मुसीपत हैं कितनी परशानिया हैं आए रोज के killing से चाहे किसी तरह की भी killing हो हम हर्गिज यह नहीं चाहेंगे कि राजस्तान हर्याना या उत्रपरदेशा किसी भी राज़ी की किसी भी मां को यहां से ताबूत में तरंगे में लिपी वी आपके डेटे की लाश में जो हुर्यत का स्टान नज़ा रहा है जो हम बाचीत कर रहे हैं मनी लॉंडरिंग के केसेज में सिविलियन्स आमी परसनल्स के पर अटैक में उनके मर्डर में ऐसे संगीन आरोपों में फंच चुके हैं जो बहुत पहले उनको फंच जाना चाहिए था अब वो चारों तरफ से फंच गए हैं अब जाकर वो एक तरह से सरेंडर्ड मोड में है और एक रास्ता खोज रहे हैं कि कहीं से एक किरन नजर आए और हम उसका फाइदा उठा ले ये उनकी मंचा नजर आ रही है कश्मीर में शान्ती की कोई मंचा नजर नहीं आ रही है उनकी फिलाल देखिए हर एक को अपने अपने तरीके से सोचने का किसी भी अपने हर एक अपने अपने परस्पेक्टिव से चीज चीजों को देखता है हम इसको एक positive perspective पाजिटिव नजरीय से देखते हैं कि अगर बातचीत की पहल होती है बातचीत शुरू होती है हम उसको यहां पे अपने local perspective से यह local नजरीय से देखते हैं कि हमें क्या फाइदा मिलेगा हम उससे यहां पे यह देखते हैं कि यहां पर अमन शान्ती का एक माहूल होगा एक peace agreement हो जाए एक आइस ताइस देखें यह तो रातो रातो नहीं होगा अगर बातचीत शुरू भी होगी मैं वही तो आपसे अर्ज कर रहा था ना इस चीज़ को अपने नजरिये से दिखते हैं दीपर किसमें देखें दो तीन चीज़ें आती जो मुझे समझ में आ रही है पहली बात तो यह आती है कि अगर कश्मीर के गुवर्नर सत्यापाल मलक जी ने कहा है कि बातचीत की जो बात चलाने की बात है इसके उपर उन्होंने कोई positive indication दी है तो इसका एक मतलब तो यह है कि उनके कहीं न कहीं तार जुड़े हैं और साथ में उनको हो मनिस्टरी से खास करके अमित शाजी से हरी घंडी दिखाई दी है कि यह बातचीत का भी आप रासा देखे क्योंकि जो हमारे हो मनिस्टर हमारी government नई government उसमें नई सोच क्योंकि टाइम बदल चुका है पांच साल अभी हमने निकालने है हमारा वहां पर अगर rate of sacrifice देखा जाए हमारे जो जवान देली वहां पर शहिद होते हैं उनके rate को देखा जाए और दूसरी जो एक बहुत बड़ा challenge home ministry के सामने है government के body government के सामने है वो है 370 को 370 धारा को 35 धारा को हटाने का और जतने कश्मीर वैली के लोगां अपने साथ लेने का ये उनके दो तीन मैं समझता हूँ overall उनके जो aim है उनकी जो soul purpose है तो अगर इनके अंदर देखा जाए तो एक तो मुझे लग रहा है कि इसमें home ministry की approval मिला है सत्यपाल मलकी को ऐसी बाते करने का दूसरा जो aim है लगता है कि ये जो लोग हैं जिसको हम अलगवादी कहते हैं और ये जतने separatist लोगों को follow करते हैं अगर उनको आप देखें constitution में जतने privileges हैं जैसे के आप देखें अधार कार्ड राशन कार्ड उनका पैन कार्ड उनका ड्राइविंग लाइसेंस उनका पासपोर्ट जतने हैं ये सब इंडियन हैं इनके दिलों के अंदर जो पाकिस्तान बसा हुआ है उसको निकालना है हमने और अपने साथ लेना है और इसका रास्ता जो है अगर without कोई relaxation without जो हमारी government ने all out आर्मी को हाथ दे रखा है वो एक दर्वाजा खोल के ये देखना अंदाजा लगाना चाहते हैं कि इनके हम अपने sacrifice जो rate है हमारे जो लोग मर रहे हैं इनको कैसे कम किया जाए क्योंकि आफ्टर आल एक political solution तो चाहिए ना हमने उनको पूरा एक बहुत जबरदस पिछले पांच सालों में एक सबक सिखाया है इसमें कोई शक्त नहीं है और वो हर जगा से फसे हुए है और अबी कुछ ऐसे लग रहा है कि सत्यापार जो कह रहे हूं की बातों को लगा है आप कहरें एक process के तहट आगे बढ़ रही है government of India और राइट सर और राइट में आऊंगा आपके बास रमीज बहुत देर से वेट कर रहे है रमीज आप हमें बताईए और आप से भी मेरा वही सवाल होगा इससे पहले कि मैं open करू फ्लोर को आप से भी मेरा वही सवाल होगा आप बार बार कहते हैं कि हम कश्मीर की बात करते हैं हम कश्मीर की ground report reality टीवी पर बताते हैं आप अगर आप ये दावा करते हैं तो ये बताईए कि क्या वाकई में ऐसा माहौल है कश्मीर में कि हम बात चीट कर पाएं जी देखिए यहां पर सभी पैनलिस्ट ने कुछ एहम पॉइंट्स बताएं और सार्थक बाते की ये अच्छी बात है कश्मीर का गंबीर मुदा है तो बात सार्थक ही होनी चाहे अब मैं दो तीन पॉइंट्स एक एहम कहूंगा हमारे जी बिजिस के दर्शकों के लिए पहले जब से गवर्नर सतिपाल मलिक जी आये है इनूने कुछ स्ट्रॉंग बाते कही हैं और सच बाते कही हैं जैसे कि इनूने कहा कि युवा देहली से काफी अलग सूचता है जैसे इनूने सूचा कि मोतू का सिलसला बंद होना चाहे और जिस फंक्शन में मैं भी था एस जेनलिस्ट एसके एसीसी में इन्होंने कहा कि आप हुरियत से बात होनी चाहिए अब समझने की दो तिन बाते हैं कश्मीर का एक अनफॉर्चनेट ट्रेजडी रही है चाहे वो कश्मीरी हो भारत सरकार हो या इवन पाकिस्तान की सरकार भी हो हमें बिना डर के ये बात कहनी च लगा बात नहीं करें गाये ऐसा ही पाकिस्तान का हाल है कश्मीर में ऐसी बात होनी चाहिए पुजशन आफ रियलिस्म से बात होनी चाहिए पुजए अफ सिटरंगत से नहीं बात होनी चाहिए दूसरी बात आप छोड़ी है नेशिनलिस्म, रेलजन को, हिंदुज्मachen, इस दस साल के बाद अगर पूरा कश्मीर कहीं खुदाना खास्ता कबरिस्तान बन गया वो तो भारत सरकार के खुद हित में नहीं होगा, चाहे कश्मीर का कुछ भी परस्पेक्टिव हो, पाकिस्तान का कुछ भी इस कबरिस्तान को बनने से रोकना पड़ेगा और एक और एहम बात जब नागाओं के साथ बात की तो भारत की वरिष्ट पत्रकाओं ने आपके जीमीडिया बीडिकाओं नागाओं ने बात की ती पासपोर्ट की कश्मीर सबस्या पर मुझे आपका भाशन नहीं सुनना है आप बीच में पाकिस्तान को भी ले आ रहे है पाकिस्तान का कोई स्टेक तो है निसमें आप जबरदस्टी पाकिस्तान गुजाने कोशिश कर रहे हैं मेरा आप से सीधा टू दब पॉइंट यह है ग्राउन रियालि ठीक है ठीक है ओके जनरल दियान जनरल दियान देखे दीपक जब भी आप कहते हैं ना कि बातचीत होनी चाहिए बात करेंगे तो भारत सरकार और हम एक मुद्दा देते हैं कि इसका मतलब कोई ना कोई मुद्दा है वहां बात करने के लिए एक तरफ हमारा स्टेंड बहुत क की कोशिश की है जितनी बाकी स्टेट्स में अगर कोई मुद्दा है तो उस पे बातचीत करने के लिए कौन है मुद्दा है वाट टेरिस्ट है क्या हूरियत रिस्पॉंसिविल्टी लेती है कि वो टेरिज्म चला रही थी है और वो चोड़ेगी और वो सरिंडर करवाएग क्या हूरियत जिम्मेवारी लेती है कि उसने कश्मीरी पंडिट्स को भगा आता रहो वो वापिस लेगी क्या हूरियत जिम्मेवारी लेती है कि लोगों को उसने बढ़का था भारत के खिलाव और वो अब लोगों को भारत के आक में करेगी विनिंग ओफ हार्ट्स और बागी चलाते अगर आपको 370 डाइलूट करना है तो हां मुद्दा है अगर आपको 30 से डाइलूट करना हां मुद्दा है और अभी कोई कहरे थे कि पता नहीं वो Constitution के तहित बात करेंगे या नहीं करेंगे जो इस देश में इस देश के Constitution में से नहीं है जो ऐसी बात करता है उसको पहले बोलिए आप पहले भारत चोड़िए और जाईएगा क्योंकि भारत का कंस्टिट्यूशन भारत के कंस्टिट्यूशन के तहत रिक्रिगनिशन दिये हमने 370 रिक्रिगनाइज किया डाइलूट करना तो हम करेंगे हमने वहाँ पे 1964 में सद्रे रियास्त रियास्त सब खतम किया हम करेंगे हमने वहां शिमलाकॉड के बाद एक अकॉड किया जो की सेक और इंडरा गांधी का था वो कम्प्रियंसिव है बात करने को कुछ नहीं है बात करने आप वहाँ पे महाल बनाई है और जैसे जैसे कमाडर जेजेजिंग कह रहे थे दिनिंग आफ हार्ट्स और माइंड्स पे ध्यान दीजिए और टर्रिस्ट को लेसन सिखाइए और जो उनके स्पांसर्स है पाकिस्तान उसका भी कुछ कीजिए ना जफर इसलाम बिल्कुल सही बात जफर इसलाम बीते दो सालों से आप हर कारवाई का मूतोर जवाब दे रहे हैं आपने उरी का जवाब सर्जिकल स्ट्राइक से दिया आपने पुलवामा का जवाब आपने बाला कोट है स्ट्राइक से दिया आपने वह पर टेर्रिस को नीट्रालाइज किया है आपका अभी बैक्गराउंड देखें पिछले एक दो साल का तो आप बहुत ही मजबूती से गवर्मेंट अफ इंडिया बहुत आगे मजबूती से आगे बढ़ रही है अचानक से ये ब्रेक क्यों लग रहा है पिर अलगावादियों का जब आपने सारे अलगावादियों को गेड दिया है सबके सबके ओपर शिकंजा कस लिया है जेल में बेज दिया है अचानक से ब्रेक क्यों लग रहा है विशंबर दियाल जी जो बात कह रहे हैं वो फुल फ्लेज पाकिस्तान पे वार अब इसके बारे मैं टिपनी नहीं करूगा ये सिंसिटिव इशु है कि पा पाकिस्तान को पाटैक भारत सरकार ने क्लारिटी दिया है कि पाकिस्तान के किसी आर्मी इस्टॉलमेंट्स पर हमने कोई इटैक नहीं किया था लेकिन द्याल साहिब कह रहा है कि उस पे अटैक करना जी पाकिस्तान पर खेर ये मसला दूसरा है उस पर मैं आज टिपनी नही बार का है कि हम लोगों को मेनिस्ट्री में जोडना चाहते हैं हम इसको वहाँ पर जिस तरह से वादियों में पहले जैसे एक खुशी का महौल होता था उसी तरह का खुशगवार महौल बनाना चाहते लेकिन हाँ जो पाकिस्तान से प्रेरित पाकिस्तान के साथ खड़े रहते हैं और पाकिस्तान के आतंकी गतिवीदियों का हिस्सा बनते हैं और देश में आतंकी हमले में कहीं न कहीं कि शिर्कत रहती ऐसे लोग को हम बिलकुल लिक्विडेट कर देंगे हम उनको खतम कर देंगे ऐसे लोग हमारे बिलकुल नजर पे हैं और टार्गेट पे हैं हम उनको मारें नहीं, यह मैं एक दो साफ लफजों में कह रहा हूँ, लेकिन उससे कबरिस्तान नहीं बनेगा, उनके वज़ा से कबरिस्तान बन रहा है, उनके मरने के बाद, खुझगवार महल बनेगा, यह मैं तुम को आश्वास बनेगा, और क्या ऐसे हालात हैं कश्मीर मे कि हम बादचीत की बात भी करें, इस बीच एक बड़ा सवाल यह उठाता है यहाँ पर, कि हुर्यत से अगर बादचीत की बात चल रही है, तो क्या वाकई में हुर्यत स्टेक होल्डर है भी, बादचीत के लायक भी है, क्या वो किसी तरह का से रकता है कश्मीर की पलिटिक् करा रहा है वह यह बात को इस बात को वह स्विकार करें कि वह टेर्रिजम करा रहा है उसके बात तो बोले कि हम टेर्रिजम पर लगा देंगे देखिए अभी रीसेंट इंसिडेंटे 23 में का 23 में को जाकिर मुसा नामक आतंगवादी मारा गया और अगले ही दिन हुरियत ने बंद कॉल दी शहीद जाकिर मुसा कहकर उसके नाम पर बंद कॉल दी तो एक अलकाइदा का ऑपरेटिव कश्मीर में जो जो इसलामिक स्टेट बसाना चाता है कश्मीर में उसको आप शहीद कहके इसके नाम पर बंद कॉल देते हो और फिर कैतो संगठन के साथ बात करें गेंगे तो मुझे नहीं पता किस किस 아직 से आप बात करेंगे क्यों आप लेजितिमाइज करना चाहते हो एक आदिकमवादी संगठन को बहाद आप आती है आप जम्हू कश्मीर में एलेक्शन कराते हैं आपने हुए आप हर नागरी की इंसल्ट कर रहे हैं अर फिर कहते हैं कि कोई करते हैं कि 95 साल की उमर में वो कहेंगे नहीं मेरा स्टेंड चेंज हो गया है दूसरे नेता यासीन मलिक वो तो खुक्यात आतंगवादी हैं मेरवाइस सहाब खुद ऐसा है फंडेड हैं तो आप कहना चाते हैं कि पाकिस्तान का रोल है आप हुरियत को लेजिटिमेट करके पाकिस्तान को कह रहें कि पाकिस्तान का रोल ठीक है गवर्नर साहिब ने बोला उसके बारे में उस लिए कि पिछले एक साल में जिस तरह से हमने वहां कामियावी हासिल किये जिस तरह से हमारा पूरा प्लान जो है एक्जेक्यूट किया है उससे जाहिर है हुरियत जैसी और्गनाइजेशन के कमर तूट गई है आतंगवा को भी हमने बिल्कुल साफ नजरों में देखा और हम एक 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 उसको लिक्विडेट कर रहे हैं लेकिन सबसे पहला सवाल जो मैंने पूछा तो उस सवाल का जवाब देने वाले कोई है नहीं यहां पर मैं यह पूछना चाहता हूँ चाहे कश्मीरी भाई यहां पर हो हमने कहा कि महां कबर नहीं बनाना चाहते हैं महां तो वादियों में पूल खिलाना चाहते हैं लेकिन उन लोगों को जरूर लिक्विडेट करना चाहते हैं जो लोग देश के हित में नहीं सोचते हैं और देश के खिलाफ काम करते हैं तो देश देश दिरोयों को हम जरूर ठिका अफिडिया पुलीड करते हैं इस पर तो हम बात चीट की है कि वो चारों तरफ से गिर गें तो ये सवाल का अभी पहले देखिए बात हमने कहा है हमने बराबर कहा है कि कश्मीरियों के हक में कश्वरियों के इत्में और फर्दान मत्री ने कहा है दो कश्मीरियों के हाथ उच्वर लेंगे लेंगे लिए लिए पहले के बाल को देखे बाद आसीन मलिक के अरेस्ट के बाद भारत सरकार ने होम मिनिस्ट्री का स्टेटमेंट है उन्होंने कहा कि जो कश्मीर में हुआ कश्मीरी पंड़तों के साथ खास कर वो एथनिक जैनोसाइड था यह आफिजल स्टेटमेंट आ रहा हूं रमीज आपके पास उसके बाद आपने बाल कोट में आपने अटेक किया और आपने मिनिस्ट्री आफ एक्टनल रिफेर्स का स्टेटमेंट आए कि जो कश्मीर में पाकिस्तान कर रहा है वो जिहाद है उस जिहाद क कश्मीर में फैला रहा है हुरियत आप चाहते हैं कि आप उससे बात करें जो जिहाद इस्लामिक स्टेट इस्टेट इस्टैबलिश करना चाहता है भारतिय जनता पार्टी ने अगर aid किया भारत सरकार ने अगर एडिमिट किया जो कश्मीर में हुआ वो जैनो साइड है कश आपको अल्राइट करना ही पड़ेगा दा सेगंड में जवरबाइस का जवाब दीजे फिर मैं रमीज मख्दूमी का सवाल नूँगा बार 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 जिस सवाल का जवाब मांग रहे हैं मैंने तो कहा है कि हमने सरकार ने कोई ऐसी मन्शाभी तक जताई नहीं सरकार का मतलब गवर्नर है ना वहाँ पे तो गवर्नर रूल है वह तो सेंट्रल के नुमाइन दे ना सर वो ने नहीं उनोंने ये थोड़ी कहा कि बात करना हैं हम लोग सर हम इसी बात पर बात कर रहे हैं बिना ग्रह मंत्रा लेके हमारा अनुमान ये जफ़र भाई बात करना चाहती है जफर भाई बिना जफर भाई आप लान क्या हो सकता है उसके बारे मैं पुछ्टी नहीं करूँगा लेकि सरकार ने क्या कहा भी बिना ग्रह मंत्रा लेके बिना बारा सरकार के ग्रीन सिग्नल के वो ऐसा स्टेटमन कैसे दे सकते हैं इंगेज करना चाहते हैं सरकार को जो अब तक नहीं करना चाहते थे नहीं नहीं वो सरकार को वो इंगेज नहीं करते थे इसलिए आप रामिलास पास्वान जी जब गए तो उन्होंने दर्वाजे बंद कर दी अपने खोले भी नहीं आज वो खुछ से चाहते हैं बात करना बिल्कुल और यही सवाल हम उठा भी रहे हैं जो राजपाल महुदे ने कहा है जो राजपाल महुदे ने कहा है कि आतंकियों की नई बर्दी पर लगाम लग चुका है जुम्ह की नमाज के बाद पत्थर बाजी पर रोक लगी है अल्राइट रमीज लीपक आओंगा सर आपके पास रमीज बहुत देर से आत उठा रहे हैं रमीज देखे मैं कोई मैं कोई जी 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 मैं कोई मैं कोई लंबा चोड़ा बाशन नहीं करूंगा ये लिखा है बगवत गीता में भी कि सचाई और तथ्यू का खून करके आगे न सिंग या जनरल पिशंबरदाल मैं एक मिनिट के लिए मानता हूँ ये 100% है और हम जो बताते हैं वो सच नहीं है ठीक है मैंने वो भी माना मैंने पाकिस्तान और हुरियत का पार्ट भी माना लेकिन ये खुदारा मेरी इस चीज़ का जवाब दे ये कैसी बाते हैं ने पास किया यहां 2003 में मुफ्ति सहीद की PDP की सरकार बनी बारत का आईन माना उनकी सरकार बनी लेकिन उनका मैनिफस्टो देखे उनके हजार बाशन देखे उन्होंने हुरियत को भी स्टेक होल्डर माना पाकिस्तान को भी माना और बार बार बायान और ट्विटर हैंडल्स उ आप भुरियत को पॉलिटिकल आउटफिट मानते हैं अगर कश्मीर पॉलिटिकल इशू नहीं होता तो हम पिछले एक गंटे से यहां पर मघजमारी इस टीवी चैनल पर आके नहीं कर रहे होते हम सब पैनलिस लेकर आप लेकर सब यह एक इशू है मेरा सवाले स्टेक होलडर मानते हैं आप या नहीं मानते हैं पीडी भी अपना स्टैंड क्लियर करें ना आप माने या ना माने हम उसको माने या ना माने हमारी जमाद जो है वो यारे मैंस्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी लेकिन हम भी मानते हैं कि उनका एक आइडिया है हम उनके आइडिया से सहमत नहीं हैं लेकिन उनका एक आइडिया है उनसे बात करनी पड़ेगी वो दायरे से यही तो जनर्ल दयार शुरू से कह रहे हैं कि आप उनके आइडिया को नहीं मानते हैं आप जानते हैं कि उनके दामन में खून लगा हुआ है बिल्कुछ उन्होंने दिपक जी दिपक जी पहले दिपक जी आप मुझे बात करने दे आप पॉलिटिकल सॉलिशन की बात कर रहे हैं आप पॉलिटिकली करेक्ट आंसर देंगे और बच जाएंगे ऐसा नहीं होगा ताइब भाई आप सही साफ साफ सीधी बात बुलिए या अगर आप उनको स्टेक होल्डर्स मान रहे हैं तो आप उनके दामन में लगे हुए खून को भी लेजिटिमाइज कर रहे हैं आप ये भी कर रहे हैं कश्मीरियों के कतले आम के लिए जितना हुरियत जिमेदार है अतना कोई नहीं है सर आप उनको भी लेजितिमाइस करने हैं यहाँ पर किसी का दामन दीपक जी दीपक जी यहाँ पर किसी का दामन साफ नहीं है यहां पर हर एक के दामन पर कश्मिरagit के खोन के दबे एं यहां पर हर एक जो यहां पर बारा गया है उनके खोन के दबे हैं आप किसी को साफ नहीं बता सकते हैं यहां पर यहां पर हमारे यहां आज बस्तियू से ज़्यादा कबरिस्तान आबाद है। अगर स्टेक है तो पीयों के का स्टेक है उसके बात कीजिए एके करके सब की बात सुनेंगे एके करके को मुदोर सिंग देखे दीपक हां ओके आल राइट अल राइट जनल दैल जनल दैल प्लीज कंटिनू यह जिसने टेरिज्म को यह जनल जनल दैल जनल दैल प्लीज मैं आरों कमोडोर सिंग आपके बात की दिये कमोडोर सिंग प्लीज कंटिनीव सर्फ कमोडोर सिंग हां हां येस देखे दीपक मैं आपको देखे हमें थोड़ा सफाई से सोचना चाहिए गर्वर्मेंट की कोश्च जो मेरी समझ में आ रही वो यह है कि सांप भी मर जाए और सोटी भ हम हटा दें 35 भी हटा दें टेरिरिस्म को खदम कर दें ये हमारा एम है ये नई गर्वर्मेंट का नई सोच है अमित्शा जो सत्यपाल मलक जी का जो इशारा है वो इसी तरफ है तरस्ट इसी तरफ है जिसको हम कहते हैं मगर मुझी आप यह बताई है कुछ पुलिटिकल एन वो लोग हैं जो प्रो पाकिस्तान हैं एंटी इंडिया है और एजेंट्स ओफ आईएसाई हैं वो सेपरेटिस्ट है अलगवादी हैं जलानी और पार्टी के आदमी हैं अगर हम अभी ये बात जो है हमारी गर्वर्मेंट को डिफेंस को सब को साफ नजर आती कौन है आने वाले जो स्टेक होल्डर वो तो यही लोग है ना अगर आप इससे बात नहीं करेंगे को कंस्ट्रक्टिव तो फिर बात मुझे आप यह बताईए किससे करेंगे आप उन मेंबर से करेंगे जिनका लेना देना नहीं है वो तो पहले ही साथ में और हर जो प्राबलम होत कि उसके अंदर पांच ना दस परसंटी लोग होते हैं पुछ हैंड़ फुल होते हैं यो जो काम करते हैं और वो हमें अडेंटिफाइक कर रखा है हमने हम को यहां कि आगे पाइसे जाना है वो गूमिंट की को शुर्ट नहीं कर सकते वो हमारी बंदू को ठीक है तो आप कह र अनिलजी आनिल जी अल्राइग आनिल जी आनिल जी बहूत दे जाना कि जोनोग यह कहते ना कि पाइसटान के से टेरियरिजम है और क्या है आज हुरियत से आप बात कर लो कर वो सुरियत खड़ा कर देंगे परसो पूरियत खड़ा कर देंगे डे आफ्टर कोई और पूरियत खड़ा कर देंगे और ये बात नहीं है बात यह है कि आप वहां पे अपने लोगों के विनिंग ओफ आर्च आने लानन दबाव दोनों तरफ है इतना समझ में आ रहा है अनिल जी दबाव समझ में आ रहा है हमें कि हुर्यत की कमर तूठ चुकी है जैसा कि जो भारत की सरकार है वो बार-बार अगर बाचीत की बात कर रही है तो क्या आपको नजर आ रहा है इसके पीछे वहाँ पर चुनाव भी कराने क्या एक पॉसिबल दबाव ये भी हो सकता है क्योंकि वहाँ पर शांतिपून तरीके से अब चुनाव की बारी आ गई है गवर्म आपने सोल पूछा कि क्या पहले भी परस्ट पूछा कि क्या हौरियत रेलिवन्ट है भी है के नहीं मीर वाइज ओमर फुरूग की सबसे बड़ी कॉनस्टाइट थी और कितनी थी पुराने कश्मीर शहर की दो असेंड़ी सेंग्मेंट्स गेलानी साहब सिर्फ सोपुर के तग लिमिटेड थे हूँ, हाँ, उनकी अपील चलती थी, वो एक अलग किसम की अपील करते थे, एक अलगाबवादी अपील करते थे, तो कहिना कि एक माहौल बना लेते थे यसीन मलिक कभी माईसुमा एक महला है, उसके बाहर कभी आज भी नहीं निकले, शबील शाह का तो कोई महला भी नहीं है, तो रेलिवेंस उनकी बनाई गए दिल्ली की तरफ से, दिल्ली ने भी बहुत गलतियां की है, ओवर दाईयेज, ओवर दे डिकेट्स, मेरा मानना है बा एक्सटराइजी की सरकार के वक्त भी हुई, लेकिन जब एक्स्टराइजी सीरियस सिचुएशन हैं, तो आपको अधर के हैं उनसके भी और भार के हैं, उनसे भी बात करनी पड़ेगी, अंदर के के चैरेक्टर की जब मैं बात करता हूँ, तो आपको जमू को कॉन्फिरें हो जाते हैं, तो क्या करना चाहरे हैं, आप पहले इस पर क्लारिटी आनी चाहिए, बिल्कुल क्लारिटी होनी चाहिए, और फिलाल जो जफर भाई ने शुरुवात में भी का, कि बारस सरकार की तरफ से अभी इस पर कोई स्टैंड नहीं लिया गया है, ये राजजपाल सित करक सवाल का वक्त हो चुका है, जो हमने पबलिक से पूचा था, अपने विवर से पूचा था, क्या कश्मीर में गोली का जवाब गुल्दस्ते से दिया जाना चाहिए, ये है आज का गड़क सवाल, बयान में फीजपी लोग कहते हैं कि नई, गोली का जवाब गुल्दस् ताहिर सेयद आपका बहुत बहुत शुक्रिया अमित रहना जी आपका शुक्रिया जनरल दयाल आपका बहुत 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 शुक्रिया रमीज मखदूमी आपका भी बहुत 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 शुक्रिया अने लाना जी आपका भी बहुत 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 शुक्रिया इस बात में आज हमारे साथ जूलने के लिए आप तमाम दर्शकों का भी बहुत बहुत शुक्रिया देश और दुनिया की बाद की खबरों के लिए आप देखते रहे हैं जी बसक्ति अज़िए